दोस्तों एक स्वाल बताता हूँ जो अक्टूबर, SSE के अक्टूबर एक्जाम में 6 सिफ में इस्टिनों के एक्जाम हुआ है प्रतेक सिफ में ये स्वाल पूछा गया है देखें ये जो टॉपिक है इससे पूछा गया है जो डाटा है भारत के योजना आयोग 2011-12 के अनुस से हैं तो ये एक नया टॉपिक है जो प्रतेक सिफ में स्वाल पूछा गया है तो आने वाले SSE के जैसे दिल्ली पूछ इसका हो गया नेक्ट जो भी SSE के एक्जाम आने वाला है उनके लिए ये टॉपिक आपको कावर करना है और इस वीडियो में इस टॉपिक से सारे फैक्ट है वो कावर हो जाएंगे ये भी आप सवाल देख सकते हो इसी टाइप से तो प्रतेक सिफ में अलग लग यहां पर छस्वाल पूछेगे हैं इसी टॉपिक से रिपीट करते हुए यहां पर गुजरा थरियना हिमाचर प्रदेश का पूछा है इसी प्रकार से प्रतेक सिफ में यह मेजोरम नागल एन ओडिसा का पूछलिया मिलान करने वाला कि गरीबी रेका से नीचे की जन से कहा कि प्रतिशत के सास्वमिलित करना है 2011-12 का जो योजना आयोग का डाटा है अभी नीती आयोग है वो राष्टी बहु आयामी गरीबी सूचकंग जारी करता है इससे पहरे योजना आयोग है यह डाटा जारी करता था अभी तो नैशनल फेमिली हैल्स सर्वे के तहर डाटा होता जारी इस टाइप से प्रतिक सिफ में यह जो योजना आयोग द्वरा 2011-12 की डाटा जो करीबी अनुमान है उस पर स्वाल पूछा गया है यह वीड होता है तो आपका घ्लत ना हो और लाश्ट में लेटेश डाटा 2023 का डाटा क्या कहता है वो भी बता देंगा ताकि करंड का स्वाल पूछ ले तो वो भी आपके कावर हो जाए तो एंड तक आपको बने रहना है पीडिया फाइल के लिए टेलिगाम चनल जोइन करना है अप अब तक आपको किसी सौर्च बोक्स बगेरा में नहीं मिल रहे थे और एक्जाम स्वाल आ रहे थे तो इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन हिट कर देना है इस टाइप के नए नए वीडियो देखने के लिए विशेश कर ऐसे सी एक्जाम से तू अब स्वालों के तरब दोबारा मूग करते हैं और इन स्वालों का एंसर जानते हैं फिर पूरा वो डाटा देखते हैं आगे बड़े उससे पहले बेहतरीन डील दसरह के अवसर पर टेस्ट बुक आपके लिए लेकर आए हैं सबसे कीमती जो टेस्ट बुक पास परो था वो इतना बढ़ चुका कि 50% त्यारी आपकी मौक टेस्ट से प्रैक्टिस से ही हो पाती है जितने आप बेहतरी रंग से एक्जाम पैटरन पर आधारीत मौक टेस्ट देंगे प्रैक्टिस करेंगे आपके एक्जाम में सेलेक्शन होने की चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते प्रैक्टिस कीजिगा मौक टेस्ट के और एनलिसिस करके देखीगा कहाँ पर गलती हो रही है नेक्स्ट मौक में उसको सुधार करना है इस टाइप से एनलिसिस करते हुए आप मौक टेस्ट हैंगे तब ही आपका हो पाएगा सेलेक्शन रेंक साइट तो टेस्ट बुक से जोड़ सकते हो क्योंकि यहाँ पर सभी एक्जाम्स के मौक टेस्ट एक ही पास्ट मिल जाते हैं जैसे कि यह जो पास्ट प्रो है टेस्ट बुक का इसमें 700 प्लस एक्जाम्स के मौक टेस्ट आपको मिल जाएंगी और पास्ट प्रो का मतलब प्रिविश एर के उस एक्जाम का previous year में जो paper हुआ वो mock form में आप attempt कर सकते हो और pass pro में कोई भी test आपने attempt के उसको दोबारा re-attempt करके आपकी accuracy बढ़ा सकते हो और जो भी state level और center level government exams होते हैं प्रते एक exams का mock test आपको test book पर मिल जाएगा और best deal अभी जो चलरी दसर है कि TTG के open code use करते हुए आप यहाँ पर grab करना link description box में वीडियो के end में दोबारा याद देला दूँगा ताकि यह miss न हुआ आपसे सवाल है यहाँ पर जो दो राज्ये हैं उसमें से गरीबी देखा कि नीचे की जनसंगया का परतिशा सरवादिक है तो सरवादिक गरीबी रेखा वाले राज्ये एक तरीके से जो योजना आयोग 2011-12 के डाटा के अनुसार तो इस सवाल का आप एंसर देखेंगे तो यह टेबल को मैं रैफर कर रहा हूँ सबसे जयदा गरीबी में 36 गड़ है 49.93 फीस ती परसंटेज लोग उस डाटा के एकोर्डिंग 2011-12 के एकोर्डिंग गरीब है सेकेंड दादर नगर हवे लिए जो यूटी है यूटी में टॉप दादर नगर हवे लिए उसके बाद जारकंड है तो दिखेंगे ऑप्सन में आपका 36 गड़ जारकंड वाला विकलता आप जारकंड में भी 36.96 फीस ती गरीब है यह आप क्या सकते हो यह पास में कितने ल 20 लाक हैं और उसकी प्रसंटेज में यह डाटा है शरवादिक प्रसंटेज है वो 36 गड़ का है ध्यान रखना है 2011-12 शरवादिक प्रसंटेज दादर नगर हवे लिका यूटी में उसके बाद जारकंड मनिपूर अनचे प्रदेश बिहार और इनका प्रते का अलगली की प् सिंक्या का प्रतिसत कितना है कितने लोग गरीब हैं गरीबी रेका के नीचे हैं बिलो पावर्टी लाइन है बीपियल है तो इसमें चंडिकट का डाटा है 21.81 फीचती भाई देख सकते हो किस टाइब से उट पटांग हद होती है स्वाल के डिफिकल्टी लेवल की ये स्वार बना है प्रतेक सिप में ऐसा स्वार बना है ऐसा नहीं एक सिप में बना है तो 21.92 फीचती लोग है वो गरीब और चंडिकट का भी डाटा यही है आप देख सकते हो यहां पर चंडिकट तो चंडिकट में भी 21.81 फीचती गरीब है जो की 2.35 लाग पीपल है बिलो पावर्टी लाइन नेक्स वाल देखो भारत के योजना आयोग के अनुसार राज्यों के किस सम्हों में गरीब ही रेखा के नीचे की जन सिंक्य का परतिसात सबसे कम है सबसे कम गरीब इस प्रिकल्प में जैसे 36 कर जारकन देखे सबसे अधीक वाले थे वो यहाँ पर आपको सबसे कम पूछान केरल और हिमाचल प्रदेश इस ग्रूप में सबसे कम गरीब है यह आप कर सकते थे केरल आको सबी को पता है वरतमान में भी सबसे कम गरीब केरल है और हिमाचल प्रदेश उसमें भी गरीब ही रेखा के नीचे सबसे कम प्रतिसत दोग यहाँ पर केरल और हिमाच्छल प्रदेश यह टेवल उस पूरी PDF फाइल में आपको मिल जाएगे टेलीग्राम पर नीचे आप देखेंगे सबसे कम में आपका अंडमान निकोबार UT है लक्सडीप UT है तो UT में सबसे कम पूछे तो अंडमान निकोबार और लक्सडीप है और इस्टेट में पूछे तो सबसे कम यहाँ पर इस्टेट में उस समय था गोवा कौन सा इस्टेट था गोवा था गोवा के बाद कैरला फिर हिमाच्छल प्रदेश आप देख सकते हो गोवा में 5.09 फीस्ती है उसके बाद कैरला में 7.05 और हिमाच्छल प्रदेश में 8.06 ले तो यहां पर आपको मिलान करना है तो गुजरात में गरीब रिखा की नीचे जीवनिया अपन करने वारे परसंटेज हैं सोहोला पॉइंट 63 फीज ती अरियाणा की बात करें तो ग्यारा पॉइंट 16 फीज ती हैं गरीब रिखा की नीचे उस समय 2011 बारे में हिमाच्य प्रदेश में है 8.06 फीज ती क्योंकि हिमाच्य प्रदेश में सब से कम जैसे अभी आप देख रहे थे केरल हिमाच्य प्रदेश कुआ सब से कम है तो इसमें सब से कम वाला आप डारेक्ली जैसे देखते तो 3A में दो विकल्प थे पहला था तीस पूश्तान में अझाल पूश्तान में यहाँपर आपको मिलान करने से आता है या पिर सबसे अधीक सबसे कम पूछता तो percentage पर ज़्यदा आपको फोकस नहीं करना ये देखना इनका करम क्या है प्रतेक इस्टेट का आपको करम पता होना चाहिए सबसे ज़्यदा गरीब कोई है सबसे कम कोई है उसके according आप यहाँ पर मिलान कर सकते हो तो ये पूरी टेबल एक बार कावर कर लेते हैं ये टेबल है राज्यो दोरा गरीबी रेका से नीचे की जनसिंख्या की संख्या और प्रतिशत है जैसे कि यहाँ पर ये संख्या है कितने लोग गरीब हैं ये ज़्यदा इंपोर्टेंट नहीं है परसंटेज आपके लिए इ इकोर्डिंग उसके बाद अर्बन का डाटा है परसंटेज के एकोर्डिंग फिर टोटल है आपके सामने तो आप देख सकते हो सबसे अधीग गरीबी रिका के नीचे जीवन ये आपन करने वाले लोग है उस डाटा के एकोर्डिंग वो आपका 36 गड़ है 36 गड़ में रूरल में कितने परसंटेज है 84 फिस्ती लोग गरीब है और अर्बन में 24 फिस्ती ये कितने लाख में है ये लाख में है ये ज़्यदे आपको ध्यान नहीं रहना ये परसंटेज बार डाटा आपके सामने है वो इंपोटेंट है और बात करेंगे 36 गड़ में रूरल और अर्बन दोनों को जोड़ दे यह ग्रामिन और सहरी दोनों को जोड़ दे तो 49.93 फिस्ती लोग है वो एवरेज इनका निकल के आएगा वो गरीबी रिका के नीचे हैं जो के 104.11 लाक यह एक पॉइंट को सम्तिंग करोड लोग गरीब है यह 2011 बारा अब दादर ढर का दाटा है वो थारड इस्तान पर है दादरणनगर हविली में आपको 89.31 है जरकन का है 37.6 फिस्ती जरकन के बाद है मनिपूर का सीकेंट जरकन के बाद मनिपूर भी हैν 36.99 फिस्ती वसके बाद है अनुच्छ प्रदेश, अनुच्छ प्रदेश हैं 34.66 फिस्ती ठीक् मनिपूर अनुचर प्रदेश उसकी बाद बिहार का नंबर था जो कि 33.4 फीस्ती डाटा था उस समय बिहार का कितरा प्रश्टेश आपको पूचे तो आप को एंगे 33 था बिहार 33 पर प्रश्टेश पर पास हो रहा था तो 33 पर पास हो रहा था एक तिर किसी नेश्ट आपके ओडिशा का था वह 32.可श्ट फीस्ती है विहार कि निच्छ है ओडिशा से नीच्छ था असन औरिशा से कम गरीब है विहार से कम है असन का राटा है वो 31.88% लोग उसके बाद मध्य परदेश का है उसमें आपका 31.65% है फिर आपका उत्तर परदेश का है वो 39.43% है नेश्ट आपका चंडी गड़ चंडी गड़ है यह चंडी गड़ ठीक है जो चंडी गड़ में है वो उत्तर परदेश की नीचे ज़़ चंडी गड़ है वो चंडीगेट की नीचे कलना टक है, फिर मजोरम है, मजोरम में है, 20.4 है, उसके नीचे है पच्छी मंगाल, मजोरम की नीचे है पच्छी मंगाल, 19.8 में, नेक्स्ट आपका नागलेंड है, वो है 18.88 फीचती, उसके बाद महाराष्ट्रा है, 17.35 फीचती, फिर है गुजरात, महाराष्ट के नीचे गुजरात है, गुजरात में है आपकी 16.63 फीचती, राजिस्थान में कितने है, तो वो 14.1 कतर है, तिरपुरा की बात करें, तो तिरपुरा में है यापर 14.05, उसके नीचे आपका आजाएगा मेगले, राजिस्थान के नीचे तिरपुरा, फिर मेग मेगाले में 11.87, नेश्ट तमीन लाडू में है, वो 11.28 फीस्ती है, फिर उत्राकंड में कितने हैं, तो 11.26 है, ग्यारा पर काफी है, हर्याणा में भी 11.16, उत्राकंड के नीचे हर्याणा, हर्याणा के नीचे जमो कश्मीर, यूटी जो 10.35 समय राज्य था, उसके वो नीचे पंजाब में 8.26 फीस्ती लोग, गरीब, नेश्ट आपका सिक्की में, सिक्की में 8.19 फीस्ती, उसके बाद हिमाच्य प्रदेश में 8.06 फिर केरला, केरला में कितने हैं, 7.05, उसके बाद गोवा, गोवा में 5.09, यह सबसे कम बले आगे, फिर लक्स द्वीप हैं, लक्स द् यह सब्सेश में आपका करती हैं, गरीब, नेश्ट आपकेकğan के लोग, गरीब, नेश्ट आपण करते हैं, वे गरीब, नेश्ट आपकरण करते हैं, और पूरे भारत में उदर 11 बारा का डाटा के कोर्डिंग 13.7 फीस्ती सहरी लोग है वो गरीबी रिखा के नीचे जिवनियापन कर रहे थे तो 25.7 ग्रामिन 13.7 है वो सहरी है लगबग 25 का आदा है यहीं ग्रामिन का आदा सहरी लोग गरीब थे और टोटल यहाँ पर गरीब थे एक बार फिर इस टेबल में सबसे लोवेस्ट और सबसे हाईएस्ट है या फिर करमवाईज इस्टेट देखते हैं तो सबसे लोवेस्ट यह नी सबसे कम गरीब था वो अंडमान निकोबार की लोग थे उसके बाद थे लक्सदीब की लोग सबसे कम थे गरीब फ सबसे हईस गरीब एक हावाले उसमें आपका 86 क immortal डादर नगर हविले ज्षार खणjis मनिपूर अउनुच प्रदेस अज़ार सब्सक्ट के सब्सक्राइब 9. 29.43 है बिहार में मैंने कितना बताया वो 33 वीशती वारा बताया था आपको 33 पूइंट चे उतर कितना चो उतर उसके बाद ओडिसा में में लगबग 32 पूइंट 69 है और मद्धिप्रदेश में कितने है वो 31 पूइंट 65 है नेश्ट आपका चंडिगर में जो आपको पूछे वो स्वाल 21 पूइंट क्या सी है करना टक की बात की बात करे तो लगबग 20 के आसपास करना टक है मेजोरम भी 20 है उसके नीचे पच्छी मंगाल में आपको पूछे तो 19.88 लगबग 20 है नागलेंड उसके नीचे है फिर महार नागलेंड के नीचे महाराष्ट में आपको पूछे 17.35 उसके नीचे गुजरात जो आपको पूछा हो 16.63 फिर राजिस्थान का पूछे तो 14.31 उसके नीचे तिरपूरा है तो यह टॉप वाले स्टेट है इनका थोड़ा करम आपके दिमाग में नहेगा तो एजली आप स आप में थे तो 32.9 से टोड़ी सा है तो इस टाइप से आपका थोड़ा आइडिया रहेगो इस टैबल पे नजर दोलती रहेगी आपके एक दो बार रहेगी तो यह स्वार आपका एजी हो जाते है अभी जो पूरा 2011-12 का डाटा है और भी कुछ टैबल है इंपोर्टेंट ह हो सकता है नेक्स्ट आपके एक्जामें इन से आजा है इस वाल तो वो भी अपन देख लेते हैं सबसे पहले इस टाटा की बात करें तो यह जो अंतिम पंच वार्शिक सर्विक्शन था 2009-10 में जो हुआ था वो आपका 68 वा था उसका वो आयोजित हुआ था लेकिन गंबीर चुके कांड दोबारा आपके एन से सुचने 2011-2012 में ये ये डाटा 68 वाट डाटा था जो की जारी हुआ है 2013 में 20 जून को तो ये योजना आयोग ने समय समय पर प्रतेक वर्श के लिए गरीबी रेखा और गरीबी अनुपात का अनुमान लगाता है इसके लिए वो NSSO दोर ये सर्यक्षन आयोग जित किया जाता है जो आम तोर पर पंच वर्श है हर पांच वर्श में होता है जिसे अभी जो हो रहा है वो आपके नीती आयोग के दोरा हो रहा है राष्टी बहु आया में गरीबी सूचकां के तहती ये डाटा दिसमर 2005 में योजना आयोग ने शुरेश ली डी टैंदूलकर के अध्यक्तामे कि विसे सज़के समुखा गटन किया ये जो पूरा दाता पर देख रहे है न ये सुरेश डी टैंदूलकर की समीति के द्वारा ही एक整ірे के से अनलिसस किया गया डाता है तो तो ये समीति है 2005 में इसका गटन किया गया था तो तेंदुलकर समिती ने दिसमर 2009 में अपनी पहली रिपोर्ट थी और 2005 के लिए गरीबी रेखा और गरीबी अनुपात की उस रिपोर्ट में गणना की गई थी 2005 के गरीबी रेखा की गणना 2009 में रिपोर्ट आई तुलना के लिए उन्होंने समान पत्ति को 1993-94 के लिए गरीबी रेखा और गरीबी अनुपात की भी गणना की है तो तुलनात्पक रूप से उनकी पहले वाले डाटा के भी उन्होंने गणना की और योजना आयोग ने उसे स्विकार किया इस समीति की डाटा को और मैं बात करूँ डॉक्टर सी रंग राजन के अध्यक्सता में एक समीति के गटा ने वो 2012 में किया गया लेकिन ये जो डाटा है 2011-12 ये तेंदूलकर शमीति की दोरा अनुसंचित ये जो डाटा है 2011-12 का गरीबी अनुपान वाले डा MRP जो Mixed Reference Period है मिश्रित संद्रिब आउधी के आदार पर MPC की संद्रिब में इसे व्यक्त किया गया है यानि मासिक प्रतिवेक्ती उपभोग वेद NSSO लगबग 1.20 लाख प्रिवारों का यहां पर वेव को उन्होंने टेबुलाइजड किया और इन प्रिवारों में सद्रिश्चों की सेंख्या अलग लग थी तो NSSO ने प्रति महा प्रति व्यक्ती उपभोग वेद निकालने के लिए यहां पर प्रति प्रिवारों में अलग छेत्रों के लिए राष्ट ये गरीबी रेखा का अनुमान था 816 रुपए यह एवरेज है हलांकि प्रते के श्टेट का अलग लग था लेकिन जो एवरेज निकलके आया गरीबी रेखा का अनुमान यानि जो लोग 816 रुपए प्रति व्यक्ती एक माह में यही 816 तो ये एक तरीके से 816 रुपए है वो लाइन है उसके ऊपर है तो आप करीब नहीं उसके नीचे है तो आप बिलो पोटी लाइन है तो 816 रुपए आपको ध्यान रखना है त्यान रुपकर शमीति ने गरीब प्रति व्यक्ती आय जो बताई है प्रति महा प्रति व्यक्ती आए 816 रुपे हैं तो आप एक तिर्किस ये डिफाइन किया गया है ग्रामिन शहत्तर के लिए और शहरी शहत्तर के लिए हजार तो 816 हजार ये हलांकी प्रतिक इस्टेट का लग लग है अवराल इंडिया का ये मैं बता रहा हूं 816 और हजार प्रतिक इस्टेट का पन देखते हैं प्रतिवेक्ति आई के आधार पर सभी राज्यों की गरीवी रेखा है तो बिलो पॉर्टी लाइन पर कैपिटा मंथली इंकम के अकॉर्डिंग कितनी है तो आप देख सकते हो यहां पर हाइस्ट जो निकल के आ रही है रूरल की वो पुदुचेरी की है तेरा सो एक रुपे यदि आप पर महा से प्रतिवेक्ति कम इंकम कर रहा है इसका मतलब वो गरिभी रेखा के अंतरकत आ गया है गरिभी रेखा के नीचे बीपियल आ गया है इसी टाइप से हाइस्ट जो अर्बन में भी है यह शहरी छेतर में भी तेरा सो नो रुपे वो पुदुचेरी का है तो यह डाटा दिहान रखिएगा सबसे हाइस्ट पुदुचेरी की बाद रज्यो में नागलेंड टॉप पर है एक तरीकेसी पर कैपिटा इंकम 2011-12 के एकोडिंग पर मन्त पर कैपिटा इंकम है नागलेंड टॉप पर है इसका आपको ध्यान रखना है उसके नीचे रूरल में आपके दिल्ली आ जाता है जो 1145 है मनिपूर गोवा, मेजोरम, पंचाब, केरला, हरियाना ये डाटा में ने रूरल की अकोडिंग बता राओं श्टेट बाकी थोड़ा अर्बन में उपर नीचे हो सकता है महाराष्टर, गुजरात, अनुचर प्रदेश, सिक्किम, हिमाचर प्रदेश, राजिस्थान, करनाटक, जमु कश्मीर, मेघाले, तमील नाडू, उत्राकंड, आंधराप्रदेश, अस्सम, उसके नीचे तिरपुरा, वेष्ट बंगल, बिहार, मध्यप्रदेश, उत्तरप्रदेश, जारकंड, चत्तिसकर ओडिसा, यानि सबसे कम पर कैपिटा इंकम ये रूरल की बात करें तो ओडिस सबसे कम है, अर्बन और रूरल दोरों में, और मेजु असोरी, नागा लेंड है सबसे अधिक, तो नागा लेंड सबसे अधिक पर कैपिटा इंकम हो रहे थी, प्रतिवेक्ति आए नागा लेंड में सबसे अधिक हो रहे थी, ओडिसा में प्रतिवेक्ति आए एक तरीकिस गरीबी को डिफाइन करने वाली सबसे कम वो ओडिसा है तो ओडिसा नागा लेंड ध्याद रखना ये स्टेट सबसे निच्चे आप देखेंगे तो ओडिसा चतिस गड़ जारखन उत्तर प्रदेश बिहार ये वाले और सबसे उपर आप देखेंगे पुदुचरी नागा ल अब थोड़ा और में एक टेबल बता देता हूँ जो कि आपको पूरा पहले के डाटा का भी रेफरेंस साथ में है जैसे उन्नीस सो तिरानवे चुरानवे में जो भार्त में टोटल पॉवर्टी थी वो 45.3 फिस्ती लोग गरीब थी पॉवर्टी रेश्यो था 45.3 दोदार 45 में ये हो गया 37.2 एनि कम हुआ और 2011-12 में ये हो गया 21.9 तो ये आप देख सकते हूँ साथ साथ इनका डाटा कितने लोग थे गरीब वो भी बताए गया है अर्बन का अलग है रूरल का अलग परसंटेज है तो रूरल आप देखेंगे 1993-94 में 50.1 फिस्ती लोग गरीब थ आप को बताया गया और आप 2045 में देखेंगे तो वो ही सहरी 25 फिस्ती थी और अबरहल डाटा है 37.2 फिस्ती थी 2045 में अभी 21.2 फिस्ती है 2011-12 में तो कितनी डाटा की कमी हुई है करीबी में तो आप डिकलाइन पर ये देखेंगे जैसे कि 2045 से 2011-12 है ये काफी साल हो चुक पर ये तो इसमें पर ये आप डिकलाइन देखेंगे 2045 में इसका डिकलाइन देखूं पर ये जैसे कि कितनी कमी आई है प्रतिवर्ष 25-2011-12, 37.2-21.9 आया है तो पर ये कमी आई है 2.18 फिस्ती लोग है वो गरीब कम हुए है प्रतेक वर्ष 24-2011-12 में और इसी टाइप से आप देखेंगे से ग्रामीन में कितने लोग कम हुए है तो 2.32 फिस्ती पर ये लोग कम गरीब हुए है यहाँ पर जैसे कि शुरुआत में 41.8 था तो 2004-500 के बाद 5-6 में 2.32 और गटा दो और 6-7 में 2.35 और ये एवरेज इतना गटाने पर आपके 2011-12.7 फिस्ती आ रहे थे ठीक है और यही आपका अर्बन का है 13.7 थे तो पहले 25.7 थे धीरी धीरी कम हुए तो 1.69 पर वर्ष कम हो रहा था ये डाटा है गरीबी रेखा का जो आपको पहले के वर्षों का है रेफरेंस में बताया गया है कितना डिकलाइन हुआ है ये भी आपको ध्यान में रखना 2. 2.18 फीश्टी अवरॉल डिकलाइन हुआ प्रतिवास 2004-2012 के इस अवधी में और आपको ये ध्यान रखना है 2011-2012 में 25.7 फीश्टी लोग रूरल में गरीब है 17.7 फीश्टी लोग सोरी 13.7 फीश्टी लोग अरबन में गरीब है टोटल 21.2 फीश्टी लोग गरीब है जो कि ग्रामिन चेत्रों में 25.7 शहरी में 13.7 और पूर्देश में 21.9 है और कितने लोग थे वो भी आप देख सकते हो चार पांच में 407 मिलियन लोग गरीब थे और 2011-12 में 270 मिलियन लोग गरीब रिका के नीचे है इसी टाइप से 24.5 से 11.12 में गरावट कितनी हुई है ग्रामिन चेत्रों में 32.2.32 फीश्टी है और शहरी चेत्रों में 1.79 फीश्टी कुल 2.18 प्रती वर्ष यहां पर कमी देखने को मिली है अब दोस्तों देखते है राज्यो दोरा गरीबी रिका के नीचे यह आपके सामने पूरा डाट मैंने बताया था स्वाल में रेडी तो यह इंपोर्टेंट है जहां से स्वाल पूछे गए थे अब यहां पर लाष्ट में खर्च वाली टेवल बता देता हूँ पहले इंकम की थी कितना आपको इंकम कर रहे थे तबी आप गरीबी रिका के नीचे है वो नहीं आ रहे थे अभी आप कितना खर्च कर रहे हो ताकि आप गरीबी रिका के नीचे आओ या पिर ना आओ तो उस खर्च की यहां पर expenditure की बात करें 2011 बारा के लिए MRP mixed reference period की अनुसार औशत मासिक प्रतिवेक्ति वे कितना है यह एक वेक्ति का एक मंत में कितना खर्चा हो रहा है तो वो र वो निकल के आया है expenditure उसके बाद चंडिगड में है उसके बाद लक्स द्वीप फिर अंडमा निकोबार आइलेंड फिर गोवा और केरला तो गोवा केरला कभी यहां पर खर्चा बहुत ज़्याद निकल के आया है उसका उतना आप खर्चा सेहन कर शकते हो तो आप गरीबी में सबसे कम है वो 36 गड़ ओड़ी सा धारकन बियार है वे सबसे कम हो रहा था 36 गड़ ओड़ी सा धारकन बियार गरामीन में और शहरी में सरवादिक प्रतिमा प्रतिवेक्ति और शत्वे सहरी में सबसे अधी कितना हो रहा उपर आपने डाटा देखा वो गरामीन में देख लेते हैं सहरी का सरवादिक कितना हो रहा है तो सहरी में आप सरवादिक देखेंगे तो अंडमान निकोबार आइलेंड हरियाना हिमाच्च प्रदेश दिल्ली तो इनका सहरी छत्र में प्रतिव्यक्ति परमंत वे हैं उसके बाद हरियाना उसके बाद हिमाच्च प्रद वे आप ये पूरी टेबल देख सकते हूँ दिल्ली में आप देखेगा 2690 रुपे आपकी ग्रामिन चेतर में हो रहे हैं वे तब आप इससे उपर यदि आप वे सहन कर सकते हो खर्चा तो आप गरीवी रिखा के उपर हो अदर्वाइज आप नीचे हो और खर्चा दिल्ली मे ये खर्चा दिखीगा ओल इंडिया में ग्रामिन में 1287 रुपे पर मंत प्रतिवेक्ती खर्चा और शेहरी में इसका दुगना लबग 2477 है और सबसे अधीक है वो सबसे कम है वो ग्रामिन में खर्चा हो रहा 36 गड़ का उसके बाद ओडिस्या का फिर जहरकंड का अब दोस सार 2015-16 में 2015-16 से 2020 की आउधी के दोरां रिकॉर्ड तेरा पॉइंट पांच करोड लोग बहु आयमिक गरिभी से फ्री हुए है 2015-16 से 1921 में 13.5 करोड लोग है वो गरीबी से मुक्त हो गए हैं फ्री हो गए हैं कितने लोग 15-16 से 1921 में 13.5 करोड ध्यान रखना ये डाटा ये डाटा अब आपको बताऊं 2021 में MPI का पहला एडिसन आया है उसके बाद 2023 में सेकेंड नविंतम जो राष्टिय परिवाश वास्ते सर्वेक्षन है नेस्नल फेमिली हैल्स सर्वे 2019-21 है इसके आदार पर राष्टिय बहु आयामी गरीबी सूचकांग का ये दूसरा संस्क्रण दोनों सर्वेक्षन यानि इससे पेले नेस्नल फेमिली हैल्स सर्वे चौता 2015-16 माया और पांच और 2019-21 माया है ये बहु आयामी गरीबी को कर्म करने में भारत की प्रगति को दर्शाता है यानि 2019-21 वाला जो डाटा नेस्नल फेमिली हैल्स सर्वे पांच है इसमें कम गरीबी दर्श की गई है जो कि 13 पॉइंट पांच क्रोड लोग कम हुए हैं 2015-2019 के इस National Family Health Survey 4-5 में कितने 13.5 क्रोड लोग हैं वो करीबी से दूर हो गए हैं और यह जो राष्टि मल्टी डामिनेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स हैं बहु यह किन के आधार प्रते होता तो इसका आधार रहता स्वास्थी सिक्सा जीवनिस्तर इन तीन आधार पर इसको तै किया जाता है कि किस राज्जी की क्या इस्तती है और यह बारा HDG सनेकित संकीतों को दोला दर्शायग है जिसमें पोर्शन, बाल, उकिशोर मेर्टी दैर, मातर शोस्ती इसकोली सिक्सा के वर्ष इसकोल के उपस्तिती, रशोई गेंस, स्वस्चता, पेजल, बेजली, आवास, परिसंबती, बेंक यह सभी इनमें तै हुए है मानक रिपोर्ट के अनुसार, भारत में बहु आयामी घरीबों की संक्या जो 15-16 में थी, वो 24.45 फीशती थी जो नैस्नल फैमिली हैल्स सर्वेद 2015-16 वाला चौता है उसमें बहु आयामी घरीबी दोग थी, वो 24.45 फीशती और 2019-21 में यह हो गया है 14.96 फीशती तो आप देख सकते हो, 9% की ग्रावर्ट देखने हो मिली है बहु आयामी घरीबी में, जो बरतमान में इस्तती आपको याद रखनी है 14.46 फीशती लगवग 15 फीशती के आसपास है तो 10 फीशती के आसपास कमी देखने हो मिली है 15-25 आप ऐसे याद रखेगा 15-25 यानि पहले 25-15-16 में अभी हो गए है लगवग 15 फीशती यानि 10 प्रश्टेज की कमी इस आउधी के दोरान, यानि 15-16-21 के आउधी के दोरान सहरी छत्रों में गरीबी है वो दोस्तों 8.65 फीशती से गिरकर 5.27 फीशती हो गई है पहले सहरी चत्र में 8.65 थी 2015-16 में अभी 19-26 में 5.27 हो गई है और ग्रामिन चत्र में देखेंगे पहले 32.69 थी 2015-16 में और अभी 2019-21 में ये 19.28 फीशती है ये घड़ चुके है तो ये डाटा जरूर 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 जाद रिखीगा सहरी में अभी 5.27 है ग्रामिन में अभी 19.28 है और उत्तर प्लेस में 3.43 क्रोड लोग हैं वो बहु आयामिक गरीबी से फ्री हो गए है तो कि सबसे बड़ी घ्रावर देखने को मिली है यानि सबसे जएदा लोग है वो किस राज्य के फ्री हुए है बहु आयामिक गरीबी से यानि अपन ने अवराल बात की थी कि 13.5 क्रोड लोग है वो फ्री हुए लेकिन इन 13.5 क्रोड में यानि सबसे अधिक हुए है उत्तर प्रदेश के 3.43 क्रोड लोग है वो गरीबी से मुक्त हो चुके है और टोटल 36 जो राज्य और यूटी है ना 36 28 प्लस आठ और 707 प्रशास्तिंग जिले है उनके लिए जो बहु आयामिक गरीबी संबन्धी अनुमान की रिपोर्ट बताती कि बहु आयामिक गरीबों के अनुपात में सबसे त्यूर कमी उत्तर प्रदेश यहनि सबसे त्यूर कमी आप देख सकते हूँ 3.43 क्रोड लोग है वो बहु आयामिक गरीबी मुक्त है तो सबसे ज़्यादा कमी देखने को मिली है प्रिविएस 2015-16 से 2019-21 की इस वर्ष में सबसे अधी कमी उत्तर प्रदेश में उसकी बाद बिहार, मद्धिप्रदेश, ओडिशा और राधिस्तान यह टॉप पले याद रहे कि एक उत्तर प्रदेश में हाइस्ट कमी वेलू 0.066 है तो इसका वेलू ज्याद रखना है 2015-1929 की बीच गरीबी की तेवर्ता है कितनी तेवर्ता है 47 फिस्ती से घटकर गरीबी है वो 44 फिस्ती रह गई है अभी डाटा में 44 फिस्ती ज्याद रखना है और यह बताती कि 2030 तक भारत है वो गरीबी जो 2030 तक एक sustainable development goal था गरीबी को कम करने का एक पर दो वाला लक्सी है उसको हासिल करने के पत परभारत अगरसर हो चुका है और लाश्ट में आपके सामने यह डाटा बता देता हूँ जो निती आयुक दरा 2021 में जारी किया गया बहु आयामी गरीबी सूचकांग है इसका स्वाल प्रतेक सिट में आ रहा तो इसका थोड़ा डिटेल में अपनों और वीडियो लेके आएंगे एक तो आपको डिटेल में स्वाल पूछे जाता है वो डेवलोप्मेंट इंडेक्स का पूछे जाता है एक गरीबी वाला पूछे जाता है तो बहु आयामी गरीबी वाली जनसिंग के आमें सबसे अधीक हिस्सेदारी सबसे ज़्यदा जोग गरीब हैं 2021 का जो लेटर्स डाटा कहता है वो बीहार में बिहार में 21.9% लोग गरीब है इसके बाद 42.1% के साथ जारकंड सेकेंड है सेकेंड अब बिहार के बाद 42.1% जारकंड है थर्ड दोस्तों उत्तर प्रदेश है 37.8% के साथ उत्तर प्रदेश है और सिक्की में 3.82 यह डाटा जो गरीबी रेका का है वेशेस कर 2011-12 से जहां से स्वाल पूचे गए थे वो सब कुछ इस टेबल वगेरा में आपको किलिर हो गया है एक बार पीडिप में देख लेना टेलिग्राम चनल पर लिंक है टेश्क्रिप्स में वहाँ से जोइन करना टेलिग्राम को यह पीडिप डाल दूगा ताकि इस टाइप से थोड़ा हटकर स्वाल आए वो भी आपके गलत ना हो और जो न्यू केंडिएट है दसरा ओफर का लाब उठाना चाहते है टेस्ट बुक से टेस्सीज ले ले लेना टेटीज के कोपन को यूज कर लेना लिंक डेस्क्रिप्स मॉक्स में अभी ओफर्ट चानरा फाइदा उठाएगा धन्यवाद